अस्सलाम वालेकुम। पिछले दिनों मुफ्ती तारिक मसूद साहब का एक क्लिप सोशल मीडिया बड़ा वायरल हुआ, जिसमें मुसलमानों को जो है ना उनकी दिल आजारी हुई, उनको बुरा लगा और मुसलमानों ने उसके बाद शदीद एहतजाज भी करा। उसके बाद आज मुफ्ती साहब को जो है वजाहती बयान सामने आया। सबसे पहले वो पोस्ट मैं आपके सामने रखूंगा, पढ़ के सुनाऊंगा, जो मुफ्ती साहब के ऑफिशियल अकाउंट से की गई है। मुफ्ती साहब ने सबसे पहले तो वो जो क्लिप वायरल हुआ था उसका स्क्रीनशॉट लेके ऊपर लगाया, उसके ऊपर क्रॉस के निशान बने हुए, यानी कि मुफ्ती साहब भी इस बात को एग्री करते कि यार वो अल्फाज जो थे वो नामुनासिब थे। क्या अल्फाज थे मैं नहीं दोहराऊंगा, क्या वीडियो थी मैं नहीं चलाऊंगा, मैं आप ये बताऊंगा कि मुफ्ती साहब ने वजाहत क्या फरमाई है। मुफ्ती साहब कहते हैं कि मैं सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की दिलो जान से इज्जत करता हूँ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत और नामूस पर मेरी मौत आ जाए तो मैं तो मैं अपने लिए बहुत बड़ी सादत समझता हूँ। जो गुस्ताखी का इल्जाम मुझ पर लगाया गया इसका मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकता और कुरान का एक एक हर्फ अल्लाह की तरफ से है, ये मेरा अकीदा है। कुरान का कोई हर्फ भी तहरीफ शुदा नहीं है, लोहे महफूज में जैसा था उसी तरह लिखा और पढ़ा गया है और हर किस्म की गलतियों से पाक है। जिस तरीके से अल्लाह ने लोहे महफूज पे लिखा था उसी तरीके से अब भी लिखा हुआ है, कोई गलती नहीं है। मुफ्ती साहब ने वजाहत कर दी, हर किस्म की गलती से पाक है, चाहे वो अरबी ग्रामर की हो या कोई भी आके कहे, कोई साइंटिस्ट कोई काफिर, हर किस्म की गलती से कुरान करीम पाक है। ये मुफ्ती साहब ने अपना अकीदा बयान कर दिया है और मुफ्ती साहब का क्लिप भी है, अपने वीडियो भी जो है वो जारी फरमाइए, जरा ये सुनिएगा।
तो इसमें हो सकता है मुझसे ताबीर में गलती हुई हो, अगर कोई ये समझता है कि <clears throat> मेरी ताबीर ठीक नहीं थी या ये बात अवाम के सामने करने की नहीं है, उनका मेंटल लेवल इतना ऊंचा नहीं है, वो ये समझेंगे गोया कि कुरान में गलती है, तो मैं अपने अल्फाज पे माजरत करता हूँ और मैं अपने इन अल्फाज से रुजू करता हूँ।
मैं अप्रिशिएट करूंगा मुफ्ती तारिक मसूद साहब को इस बात के ऊपर, उनको शाबाशी दूंगा कि बजाय इसके कि वो इस बात पर डटे रहते और दलाइल निकालते और किताबें निकालते, उन्होंने आज इसी से सामने आए और ये कह दिया कि हाँ भाई, अगर किसी की दिल आजारी हुई है, किसी को बुरा लगा है तो मैं उससे माजरत चाहता हूं, मैं माफी का तलबगार हूं। उन्होंने अपनी बात को कबूल कर लिया। याद रखिएगा, लोग समझते हैं कि सुन्नी लोग जो होते हैं ना ये एहतजाज कर रहे थे, नहीं भाई, बहुत से देवबंद जो आलिम दीन थे उन्होंने भी इस बात को कहा कि नहीं यार, ये सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए ये नामुनासिब है। और मुफ्ती साहब को भी इस बात का रियलाइज हुआ कि हाँ यार, ये जो मैंने अल्फाज इस्तेमाल कर दिए ये आका अलैहिस्सलाम की शान के मुताबिक नहीं थे। तो भाई अब मैं समझता हूं कि इस बात को यहीं पर ही खत्म हो जाना चाहिए। जो भी लोग पोस्टें कर रहे थे, जो लोग वीडियोस बना रहे थे, अब इस बात को यहाँ पे रोक दे। उस बंदे ने आके कैमरे के सामने, क्योंकि ऑन कैमरा वो जो है अल्फाज इस्तेमाल हुए थे और ऑन कैमरे आके माफी भी मांग ली, अपना अकीदा भी वाज़ेह तौर पर बता दिया है और ये भी बता दिया कि कुरान करीम में कोई गलती नहीं है किसी भी किस्म की, किसी भी किस्म की ये बात भी वाज़ेह कर दी है। तो अब इस चीज को यहाँ पे रुक जाना चाहिए। और जो भी है मुफ्तियान कराम है या कोई भी जो दीन पे वीडियो बनाता है, जो अपने आप को मुफ्ती कहता है, आलिम कहता है या मुबल्लिग कहता है कि हाँ भाई मैं दीन पे बात करता हूँ, देखिए जब भी आप सरकार सरकार अलैहिस्सलाम के बारे में बात करें तो आला अल्फाज का इस्तेमाल करें, आला अल्फाज का, आला से आला से आला अल्फाज जो आते हैं ना आपको आते हैं उनका इस्तेमाल करें। मुसलमान जो ना सय्यिदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बड़े हसास हैं, बड़े नाजुक हैं, बड़े इमोशनल हो जाते हैं जब इनको पता चलता है कोई नामुनासिब अल्फाज जो है इस्तेमाल किया गया। खैर मुफ्ती साहब ने वजाहत करी, मुफ्ती साहब ने माफ़ी मांगी और मुफ्ती साहब ने कहा कि हाँ हो सकता है कि मेरे से जो है बयान करने में हो सकता है कोई गलती हो गई हो, या मैं उस लेवल पे आवाम के लेवल पे आगे नहीं समझा पाया, या आवाम को वो लेवल नहीं था जो मेरी बात को, जो भी था, खैर उन्होंने वजाहत कर दी कि हाँ यार मैं अपने अल्फाजों को वापस लेता हूँ, मैं माफ़ी चाहता हूँ, इस बात को यहीं पर ही ख़त्म करें और आए दराज करें, ई कॉमर्स करें, शॉपिफाई करें, अमेज़न करें, ईबे करें, इससे करें और पैसे कमाएं, अपनी ज़िंदगी बदलें, बस ठीक है। और अल्लाह हाफिज़।